Hello friends चले देखते हैं आपके connection में आगे क्या होने वाला है क्या future है आपके connection का तो सबसे पहला card यहां पे आया है Ace of Wands का card action होगा यहां पे आपके person यहां पे आपके connection में यहां पे एक new beginning होने वाली है आप देख पारे होंगे यहां पे पुरानी leaves जड़ रही है और new sprouting भी हो रही है साथ में तो यहां पे divine आपकी life में जो पुराने patterns है वो खतम कर रहे हैं आपको और आपकी person को heal कर रहे हैं और दोनों को unite होने के लिए आगे बढ़ा रहे हैं और उसके साथ में दिखें यहां पे आया है two of cups का card तो आप तो जान सब्सक्राइब के साथ communication में आये reunion हो आपका आप पहले से पहले की तरह फिर से एक हो जाए तो यह समय आ चुका है अब आपका unite होने का equal give and take आपके person करेंगे और आप unite होंगे को कि बहुत जल्दी आप अपने person से unite होंगे और उसके बाद यहां पे आया है star का card प्रीरण का के star का card अगर आपने आप 연OP जरनी में है जो भी इवर्स इस वकते से देख रहे हैं और यहां पर आपके और आपके person की awakening जो है यहां पर बहुत स्पीर से चल रही है और आपके सेवन चक्रास जो है यहां पर बैलेंस हो रहा है और साथ ते साथ आपके person के भी यहाँ पे seven chakras balance हो रहा है आपके person की सबसे important यहाँ पे feminine energy balance हो रही है जो masculine अभी तक यहाँ पे logically सोचते थे emotionally वो कुछ चीजों को समझना ही नहीं चाहते थे और समझते भी थे तो वो avoid करते थे लेकिन अब उन्होंने इस connection को emotionally भी समझना शुर को सोचना बंद किया है कि हमने समझ में आ चुका है कि यह soul connection है यह twin flame journey है अब उन्हें पूरी तरीके से यह समझ में आ चुका है वो सकता है आपको 3D में नहीं का हो लेकिन उन्होंने उनकी soul यह पहचान चुकी है उनकी अंतरात्मा यह पहचान चुकी है उनका मन यह मान आपको अच्छे लगी हों तो प्लीज लाइक कमेंड में आके जरूर बताएगा कि आपको एनेजी कैसे लगी अपना दियान रखिए चैस्ट्री कृष्णा गॉड्ट ब्लेस्यू